Winnings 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 जी हाँ दोस्तों, स्मॉल लीग में तो काफी जबरदस्त विनिंग कर रहे हैं, बैक टू बैक विनिंग कर रहे हैं। इसी के साथ में पंटर्स की मैं बात करता हूं, जिन लोगों को लोगों ने नहीं लिया और उनके सिलेक्शन कम है, उनके चलने के चांसेस बन रहे हैं, तो भाई वो पंटर कहलाते हैं। और अगर इन लोगों को आप लोग ले लेते हैं अपने टीम में तो ग्रैंड लीग लग सकता है आपका। सिंपल सी बात करूं, इसी मैच का आप लोगों को लास्ट वीडियो में बताया था कि भाई बल्लेबाजी पिच यहां पर फर्स्ट इनिंग में बैटिंग अच्छा होता है। हशमतुल्लाह शाहिदी, गुरबाज, उसी के साथ में रहमत शाह, इन लोगों के बारे में मैंने आपको बताया था। वीडियो अगर देखे पीछे जाके तो आपको समझ में आ जाएगा। बैटिंग फर्स्ट यहाँ पर अच्छा करता है और ये काफी बढ़िया बल्लेबाजी कर सकते हैं और वही देखने को मिला। लोगों ने ड्रॉप कर दिया रहमत शाह को, गुरबाज को कई लोगों ने ड्रॉप कर दिया और ऐसे लोग बैटिंग फर्स्ट में काफी जबरदस्त करते हैं। कल की मैच उठा लो ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड वाले में, साफ साफ कह रहा था कि भाई मिचेल मार्श वैसे फॉर्म में नहीं है, लोग ट्राई नहीं कर रहे हैं, लेकिन इस पे पेस है और मिचेल मार्श भी पेस कराने के लिए जानते हैं और वो भी एक ट्रम्प कार्ड हो सकते हैं। कल के मैच में देखो काफी बेहतरीन वो करके आए हैं। तो आज के मैच में क्या बताने वाला हूं, ऐसा ही कुछ बताने वाला हूं जिससे कि आप लोगों को ग्रैंड लीग टीम बनाने में मदद मिले। और मेरे स्मॉल लीग में तो काफी जबरदस्त रिजल्ट आ ही रहे हैं। आप हमारे TELEGRAM पे जाके चेक कर सकते हो, वहां पर मैं आप लोगों को बताऊंगा एग्जैक्टली पिच रिपोर्ट क्या है और किस किस्म का आपको टीम बनाना चाहिए, ठीक है, जिससे कि आप लोग एक बेहतरीन टीम बना सकते हैं। दोस्तों TELEGRAM का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है और मैंने फर्स्ट कमेंट में मैंने पिन कर दिया मेरे TELEGRAM का लिंक, वहां से आप लोग जुड़ सकते हैं हमारे TELEGRAM पे। वहां पर मैं पिच रिपोर्ट और क्या-क्या चेंजेस हो सकते हैं वो सारा चीज मैं आपको दिखा देता हूं, ठीक है। तो चलिए आज की मैच की बात कर लेते हैं। तो आज खेला जाएगा अफगानिस्तान वर्सेस साउथ अफ्रीका के बीच में तीसरा ODI मैच। ऑलरेडी अफगानिस्तान ने टक्कर दिया जबरदस्त तरीके से और मैंने साफ-साफ कह दिया था भाई जहां होगा स्पिन वहां तो होगा कमाल। तो आज के बीच में क्या देखने को मिल रहा है भाई, देखो अभी तो यार अफगानिस्तान पे दो मैच जीत गया तो सब लोग ठीक है अफगानिस्तान जीत रहा है जीत रहा है। आज कुछ अलग होने को देखने को मिल सकता है क्योंकि साउथ अफ्रीका आज का मैच हो सकता है यहाँ से अच्छा खासा जीत के जाए। तो ऐसे केस में कैसा विकेट होना चाहिए, क्योंकि स्पिन पिच पे तो भाई ये लोग विकेट नहीं ले पाए, मतलब ये कमाल नहीं कर पा रहे। अगर साउथ अफ्रीका को विन करना है तो स्पिन पिच नहीं चाहिए, वो चाहिए इनको बल्लेबाजी पिच, बैटिंग फ्रेंडली पिच। अब बैटिंग फ्रेंडली के पिच का मतलब क्या है भाई, फ्लैट पिच का आज यूज किया जा सकता है। इस चीज पे आप थोड़ा सा नजर रखिएगा कि आज फ्लैट पिच का यूज किया जा सकता है। अगर फ्लैट पिच का यूज किया जा रहा है तो रन जम के पड़ने वाले हैं, यहाँ पर जबरदस्त रन पड़ेंगे और ज्यादा बॉलर्स के लिए कुछ रहेगा नहीं। पहली बात जो हम लोग अनु, मैं अनुमान लगा रहा हूं ऐसा हो सकता है, ऐसा अनुमान प्रिडिक्शन। लेकिन आंकड़े अब मैं बता रहा हूं, आंकड़े कुछ और होते हैं। आंकड़े क्या हैं? आंकड़े ये है कि इस ये ग्राउंड पर स्पिन होता है और स्पिन जो है साउथ अफ्रीका नहीं खेल पाता। पहले वीडियो से ही मैं बता रहा हूं कि भाई नेदरलैंड्स ने टक्कर दिया था और इनको धूप क्या चखाया था मजा, वही चीज अफगानिस्तान ने भी यहाँ पे दिखा दिया, ठीक है। तो भाई स्पिन के सामने साउथ अफ्रीका घुटने टेक देते हैं, तो यही चीज आप लोगों को देखने को मिल रहा है। बाकी देखो स्पिन की बात करें अफगानिस्तान वो ठीक खेल जाएंगे क्योंकि ऑलरेडी इनके पास में अफगानिस्तान के कई सारे स्पिनर्स हैं, प्रैक्टिस भी करते रहते हैं। इनके पास में बिजॉन फॉर्च्यून है, पीटर आए, मार्करम है, ये उतना खास कुछ विकेट्स नहीं निकाल पा रहे। तो आज के मैच में आपको कुछ और नजर आ सकता है। नॉर्मली पिच कैसा है, स्पिन होता है यहाँ पर से, धूप है, चार बजे ये मैच शुरू हो रहा है, वहाँ लोकल टाइम जो है चार बजे का, इंडिया के हिसाब से चलो साढ़े पाँच बजे है। और बात करें बारिश तो है नहीं यहाँ पर से। तो नॉर्मली क्या देखने को मिलता है दोस्तों, देखने को ये मिलता है बल्लेबाजी अच्छा होता है, बैटिंग फर्स्ट जो भी टीम करता है अच्छा करता है, बल्लेबाजी बेहतरीन रहता है। और साउथ अफ्रीका आज बैटिंग करने की उम्मीद मैं कर रहा हूं कि साउथ अफ्रीका पहले इनिंग में ही बल्लेबाजी करे और बिल्कुल फ्लैट पिच हो, और फ्लैट पिच होगा तो फिर ऐसे में क्या होगा कि भाई अंडर प्रेशर अफगानिस्तान पूरे विकेट्स गवा दे जाएगा और साउथ अफ्रीका के बॉलर्स को भी विकेट मिल जाएगा। ये अनुमान है, बाकी पिच रिपोर्ट से यही कहते हैं कि भाई स्पिनर्स को टर्न मिलता है, मदद मिलता है, तो स्पिनर्स गेम, स्पिनर्स को रखो, गेम ले जाओ, ठीक है। लेकिन मुझे आज थोड़ा सा डाउटफुल लग रहा है, तो इस वजह से आप लोग पिच रिपोर्ट पे डेफिनेटली फोकस करना कि आज पिच कैसा है। बाद में कहना भाई ADDA GURU आपने सही प्रिडिक्शन किया था, ऐसा ही कुछ देखने को मिल रहा है। लेकिन वो प्रिडिक्शन है, वो एक अनुमान है, अंदाज़ा लगाते हैं, लेकिन आज जो है आप लोगों को देखने को मिल सकता है ऐसा कुछ, ठीक है। तो ये चीज़ है। बाकी आइए बात कर लेते हैं हम लोग क्या क्या देखने को मिल रहा है, कौन कौन से चलने के चांसेस है, ठीक है। तो दोस्तों मेरी ग्रैंड लीग टीम कुछ प्रिडिक्शन के हिसाब से बनाने वाला हूँ, तो मैं आप लोगों को पहले बता देता हूँ, है ना। बाकी देखो यहाँ पर स्पिनर्स ने पूरे दस के दस विकेट निकाले, यहाँ आठ विकेट निकाले, स्पिनर्स चल रहे हैं, तो अभी तो स्पिनर्स को भरने वाले हैं लोग, तो रहेंगे। दस टीम मैं स्पिनर्स के फेवर में बनाऊंगा, लेकिन दस टीम ऐसा बनाने वाला हूँ जो मैंने प्रिडिक्शन किया है, जो मैंने सोचा है, तो वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ, ठीक है। बाकी यहाँ पर से भाई चार चार मैच खेला, दो दो का खाता में बराबरी का चला गया है। बाकी आप लोग हमारे TELEGRAM पे स्कैन करके भी जुड़ सकते हैं दोस्तों, स्कैन कर आपके सामने है। और बाकी कमेंट सेशन में पहले कमेंट में मैंने पिन कर दिया, वहां से जुड़ सकते हैं हमारे TELEGRAM चैनल पे। बैक टू बैक विनिंग, और दस मैच में से मैंने जो वादा किया था कि भाई सात आठ मैच जीतूंगा, जिताऊंगा जिताऊंगा, ऑलरेडी हम लोग आठ match back to back win कर चुके हैं। और इंडिया वाला भी अभी चल रहा है, उसमें भी अच्छा खासा विनिंग चल रहा है। दूसरी बात कि भैया एक मैच में हम लोग खराब रहा था जिसमें पैसा जितना लगा उतना वापस भी आया, तो मतलब हारे नहीं है इस बार भी, ठीक है। तो काफ़ी कमाल के रिजल्ट आए हैं, आप लोग हमारे TELEGRAM पे जुड़ सकते हैं, चेक कर सकते हो। भाई वीडियो को प्यार दोगे तो मैं भी आप लोगों को प्यार दूंगा, पूरा सपोर्ट करूंगा, लेकिन आप लोग वीडियो थोड़ा देखोगे, शेयर नहीं करोगे, चोरों को जाके मैं ये नहीं कहता कि चोरों, लेकिन लेकिन हाँ उन लोगों को तो मैं जब मज़ा चखता है ना, जब उनको टीम को हराता हूँ तो मज़ा बहुत आता है, जिनको आप लोग बहुत ज़्यादा व्यूज़ देते हो, कहने की बात है, पता है यार एक ही फील्ड में सब कुछ पता है कि भैया कहाँ आप लोग जाते हो, व्यूज़ देते हो, लेकिन जब उनको चखाते हैं ना मज़ा तो बड़ा मज़ा आता है। आप लोग उनके टीम फॉलो करो, हारोगे डेफिनेटली लॉस में रहोगे, लेकिन मेरे टीम का आपको पता है भाई ये बंदा प्रॉफिट करता है और प्रूफ के साथ प्रॉफिट करवाता है, ठीक है। चलिए अब अफगानिस्तान वर्सेस यहाँ पर साउथ अफ्रीका की बात कर लेते हैं फटाफट से दोस्तों। आ, सिंपल सी बात है, गुरबाज ने लास्ट मैच में बढ़िया परफॉर्मेंस दिया था और मैंने साफ साफ कहा था कि बैटिंग पहले आए तो गुरबाज एक अच्छा चॉइस हो सकता है, लेकिन बैटिंग सेकंड आता है तो ऐसे केस में ये चेजिंग के केस में अक्सर फ्लॉप रहता है गुरबाज। आज के मैच में क्या फ्लॉप हो रहा है दोस्तों, कुछ मेरे ग्रैंड लीग टीम में मैं रखने वाला हूं क्योंकि फ्लैट पिच की मैं उम्मीद कर रहा हूं, ठीक है। तो समझ लीजिए टॉप ऑर्डर बल्लेबाज पे मैं थोड़ा जाने वाला हूं, चाहे अफगानिस्तान का भी हो और चाहे साउथ अफ्रीका। पॉइंट्स नोट कर लो भाई, नोट कर लो, क्योंकि मैं दो चीज पे बात कर रहा हूं, एक मेरा अनुमान और जो पिच कहता है, दो चीज पे मैं बात कर रहा हूं। एक मेरे अनुमान से टीम बनाऊंगा जिसमें कि बल्लेबाज भरूंगा, टॉप ऑर्डर से इधर से भी भरूंगा और साउथ अफ्रीका से भी भरूंगा, मैं बॉलर्स के फेवर में नहीं बनाऊंगा वो वाला मैच, ठीक है। वो वाला टीम जो है जो मेरे अनुमान से बॉलर्स के फेवर में नहीं बना रहा हूँ, मैं बल्लेबाज के फेवर में बनाऊंगा। मैं उम्मीद करूंगा फ्लैट पिच, ठीक है। बाकी अनुमान के हिसाब से मैं जो नॉर्मल सा ये रहता है पिच, उसके हिसाब से मैं दस टीम बनाऊंगा, ये रहेगा मेरा प्रेडिक्शन, ठीक है। आइए सबसे पहले मैंने आप लोगों को बता दिया कि क्या करने वाला हूँ। तो जो मेरा अनुमान है, अगर बल्लेबाजी फ्लैट पिच रहा तो उसमें गुरबाज भी काफ़ी बढ़िया कर जाएंगे। रहमत शाह लास्ट मैच में अच्छा करके दिए हैं, यहाँ पर भी अच्छा करेंगे। और फ्लैट पिच पे ना क्या होता है कि जो बेकार से बेकार बल्लेबाज है ना वो भी अच्छा कर सकता है। तो रियाद हसन, अजमतुल्लाह उमरजाई, इन पे आप जा सकते हैं। उमरजाई ने बढ़िया बल्लेबाजी करा, फिर से एक बढ़िया बल्लेबाजी दिख सकता है। इसके बाद में राशिद खान, मोहम्मद नबी, ये टॉप ऑर्डर के हैं। हशमतुल्लाह शाहिदी की क्या ही बात करें भाई, क्या कर क्या रहे थे भाई टीम में, कर क्या रहे थे आप? लेफ्ट हैंडी बल्लेबाज, खुद की बल्लेबाजी आई नहीं, नीचे नीचे नीचे। हो सकता है आज बंदा ऊपर आ जाए फ्लैट पिच देख के कि भाई आज तो मैं खेलूंगा और मजे करूंगा, तो आप डेफिनेटली एक आध टीम में ले लीजिएगा। पता है फिर मजाक ना हो जाए कि ये ऊपर आ गए और दूसरों को पीछे भेज दिया, ठीक है। ये चीज़ कभी भी देखने को मिल सकता है। बाकी इकराम अली खील है, ये बंदा भी यार कर जाता है। देखो विकेट कीपिंग सेशन में पहले इनिंग बल्लेबाजी मिल रहा था, ऐसे केस में यार थोड़े से थोड़ा बहुत यहाँ पर क्या ना फर्स्ट इनिंग बल्लेबाजी में थोड़ा हो सकता है कुछ कर जाए, लेकिन मैं अभी तो ट्राई नहीं कर पाएंगे। और अल्लाह गजनफार है, काफ़ी बढ़िया बड़ी परफॉर्मेंस आया, ऑफ स्पिनर है, सामने लेफ्ट हैंडी जैसे ही आते हैं टेनी डिडोजी इनको लगा दिया जाता है। करोटे भाई मैं लास्ट मैच में काफ़ी बढ़िया वाइस कैप्टन करके दिया था और बेहतरीन चॉइस था अपना, और टीम में भी था, काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस आया। फजल हक फारूकी लोगों ने ले रखा था, हमने ड्रॉप कर दिया था, फर्स्ट इनिंग में अच्छा कर जाता है, लेकिन आज के बीच में हो सकता है इनकी भी बढ़िया ज़बरदस्त पिटाई हो और आज जो है हो सकता है साउथ अफ्रीका के बल्लेबाज काफ़ी बढ़िया करके जाए। लेकिन ये सब अनुमान था। अब बात करते हैं हम लोग क्या देखने को मिल रहा है। दोस्तों जो भी टीम बैटिंग कर रहा है उसको, उसके बल्लेबाज को शुरुआती में थोड़ा सा मदद मिल रहा है, तो चाहे गुरबाज हो बल्लेबाज कर रहा हो, रियाज है, रहमत शाह है, अजमतुल्लाह उमरजाई है, नबी है, तो फर्स्ट इनिंग बल्लेबाजी में थोड़ा सा बल्लेबाज को थोड़ा सा कर लेना, एक दो तीन इनमें बल्लेबाजी अच्छा हो जाता है, ठीक है। बाकी बात करें तो सेकंड इनिंग में फिर टर्न देखने को मिलेगा, टर्न देखने को मिलेगा तो मोहम्मद नबी उसमें डेफिनेटली बॉलिंग करवाएंगे, जिस किस्म का ये पिच है उसमें राशिद खान बॉल करवाएंगे। इसके बाद में आते हैं, अ, करोटे, वो भी बॉल, गजनफार, ये चार इनके मेन स्पिनर हो जाएंगे और इसके बाद में फजल फारूकी का थोड़ा सा ओवर रहेगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर से दोस्तों, यहाँ पर से अगर बॉलिंग आता है सबसे पहले अफगानिस्तान तक तो क्या करने वाले हैं, तो ऐसे में गजनफार, न-, करोटे, राशिद खान, मोहम्मद नबी, अजमतुल्लाह उमरजाई हो सकता है ऐसे केस में थोड़े से, अ, डिसेंट पिक रहे, ठीक है। तो उसमें वाइस कैप्टन कैप्टन मत करना, बट अपने टीम में ज़रूर रख सकते हो आप लोग, क्योंकि, अ, बाद में ओवर्स में विकेट भी मिल जाते हैं और ODI में इन्होंने इन पे भरोसा ज़्यादा जताया है, तो आप ऐसे केस में कर सकते हो, बाकी और कुछ है नहीं यहाँ पर, ठीक है। बाकी दोस्तों साउथ अफ्रीका की तरफ से आज तो लग रहा है काफ़ी बढ़िया फ्लैट पिच नहीं मिलने वाला है और ऐसे फ्लैट पिच में काफ़ी बढ़िया करता है। टॉनी डिडोरजी काफ़ी बढ़िया हिटिंग के लिए जाने जाते हैं और फ्लैट पिच रहा तो बहुत बेहतरीन हिटिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग ध्यान में रखिएगा। और इनके सामने गजनफार आएंगे, ठीक है, और टॉनी डिडोरजी के लिए, टेम्बा बाबूमा के लिए इनके सामने भी वही है भाई, गजनफार ही आने वाले हैं, तो इनके, अ, अट-, ये उतना ज़्यादा अटैकिंग नेचर के तो नहीं है, टेम्बा बाबूमा रुक रुक के खेलते हैं, भैया घर जाओ यार, इसमें तो अटैक करना पड़ेगा। रीजा हेंड्रिक्स सेम किस्सा है। मार्करम की बात करें, ये देखो हिटर बहुत बढ़िया है, फ्लैट विकेट मिल जाता तो इन लोगों के सामने कोई टिकते नहीं है। तो आप देखो लोग जो है ड्रॉप जरूर करेंगे, Reeza Hendricks, Temba Bavuma, Tony de Zorzi, इन तीनों को तो सोच भी नहीं रहे हैं भाई। मार्करम को डेफिनेटली सोच रहे हैं, स्टब्स को भी नहीं सोच रहे हैं लोग, तो ये चारों को डेफिनेटली सोचिए अपने टीम में, आप डेफिनेटली सोच सकते हैं, जिसमें से दो तीन, एक दो या दो तीन तो कमाल कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद में वियान मल्डर की बात कर लेते हैं, फर्स्ट इनिंग बैटिंग में काफ़ी कमाल करेंगे, तो आप ट्राई कीजिए। फर्स्ट इनिंग बॉलिंग आता तो ऐसे केस में थोड़ा रिस्क ले सकते हैं आप लोग, वो आपकी मर्जी है। Bjorn Fortuin definitely left arm orthodox है, सामने सारे के सारे राइट हैंड ही है, स्पिन ट्रैक है तो वहां पर मदद मिल रहा है। पीटर की बात करें, लेग ब्रेक करवाएंगे तो स्पिन को मदद है, कुछ ओवर्स इनकी भी दिखेंगे लेकिन कुछ खास किफ़ायती मजे नहीं करवा पाए हैं। Lungi Ngidi fast bowling attack है, नंद्रे बर्गर ये फर्स्ट इनिंग बॉलिंग का फर्स्ट स्टार्टिंग बॉलर्स हैं। लुंगी नगेडी डेथ में करवाते हैं, लेकिन यहाँ पर पिच में अगर स्पिन भी नहीं रहा तो, तो डेफिनेटली डेथ में जा रहे हैं, लेकिन अगर बॉलर्स को मदद ही नहीं रहा तो क्या ही बनने को मिलेगा। तो सबसे पहले मैं बता देता हूँ मेरी कुछ टीम जो मेरे अनुमान के हिसाब से हैं, ठीक है। पहले ग्रैंड लीग का टीम जो मेरे अनुमान के हिसाब से है वो मैं आप लोगों को कहीं नहीं देने वाला हूँ, बस वीडियो में बता रहा हूँ, ठीक है। सो भाई गुरबाज रहेंगे, मैं आशा कर रहा हूँ कि भाई बढ़िया हो सकता है कि बल्लेबाजी बढ़िया कर जाए फर्स्ट इनिंग सेकेंड इनिंग दोनों में, ठीक है।
इसके बाद में रहमत शाह उम्मीद कर रहा हूँ बिल्कुल कर सकते हैं। रियाद हस, रियाज हसन की बात करते हैं तो यार लुंगी नगीडी के हिसाब से नांद्रे बर्गर भी है, तो थोड़ा सा हो सकता है रियाद हसन फंस जाए, क्योंकि ऐसे में जितने भी बैटिंग फ्रेंडली हो एक आध प्लेयर जो काफ़ी ज़्यादा करके नहीं आते तो उसमें भी कई बार फंस जाते, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को कहूँगा एक आध टीम में ज़रूर ट्राई करिए। अजमतुल्लाह उमरजाई, मोहम्मद नबी, राशिद खान, ये मेरे एक दो तीन चार पाँच छः खिलाड़ी यहाँ से हो गए। इसमें भी आप लोग क्या करिए, छः खिलाड़ी में से दो खिलाड़ी ड्रॉप करने की कोशिश कीजिए बारी बारी, जैसे रियाज हसन को ड्रॉप कर दिया, या किसी टीम में आपने आ, मान लिया कि भाई चलो मोहम्मद नबी जो है वो ड्रॉप कर दिया, या फिर अजमतुल्लाह उमरजाई, जैसे कि मैंने पहले ही कहा है कि हो सकता है आज के मैच में फर्स्ट इनिंग बॉलिंग के केस में अजमतुल्लाह उमरजाई फ्लॉप हो सकते हैं, तो आप एक आध में इसको भी ड्रॉप कर सकते हो, जैसा कि मेरे को मानना है। अब आते हैं यहाँ पर से Tony de Zorzi definitely, Temba Bavuma, Reeza Hendricks, Tristan Stubbs, ये चार में, क्योंकि मार्करम तो ऑलरेडी है ही सबके पास में, वो भी अच्छा कर जाएंगे, बल्लेबाजी पिच पे बढ़िया करते हैं, फ्लैट पिच पे। तो भैया पांच खिलाड़ी यहाँ से हो गए, एक दो तीन चार पाँच, और वहाँ से हो गए कुछ खिलाड़ी। आप कहोगे भाई बॉलर्स कुछ नहीं करेंगे, वैसे बॉलर्स को मिलते हैं, किसी एक आध एक आध बॉलर चलता है, तो आप किसी को ड्रॉप करके बस बॉलिंग सेशन में किसी एक को रखने की कोशिश कर सकता हूँ, जो कि मैं करने वाला हूँ। जैसे मान लीजिए मैंने लुंगी नगीडी को एक टीम में रखा, बिजॉन फॉर्चून को रखा एक टीम में, या फिर नांद्रे बर्गर को रखा एक टीम में, व वियान मल्डर को रखा एक टीम में, और यहाँ पर से हो सकता है फजल फारूकी को, राशिद खान तो है ही ऑलरेडी, करोटे रख लिया एक में। तो मान लीजिए मैं मैं ज़्यादा से ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ, मेरा जो अनुमान वाला टीम है उसमें किसी एक या दो बॉलर को रखूंगा, ज़्यादा बॉलर को मैं नहीं लेने वाला हूँ, कोशिश करूंगा ज़्यादा बल्लेबाज को चाह दूँ, फ्लैट पिच ध्यान में रखिएगा। हाँ, अब आते हैं हम लोग जो आंकड़े कहते हैं भाई उसके हिसाब से क्या करना है। चलिए दोस्तों, आंकड़े का यही है कि भाई स्पिन होता है, स्पिन होता है तो स्पिनर्स को ज़्यादा मदद मिलता है। गुरबाज पहले इनिंग बल्लेबाजी मिल रहा है, ठीक है, सेकंड इनिंग में ड्रॉप कर सकते हैं। रियाज हसन कुछ खास पारियां नहीं आए हैं, लेकिन यहाँ पर देखें अठहत्तर फोर्टी थ्री बनाए, बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं है, बिल्कुल आप ड्रॉप करके चल सकते हैं, आप अपने टीम से बाहर कर सकते हैं। लेकिन फर्स्ट इनिंग अगर बैटिंग आए तो थोड़ा सा आप उम्मीद कर सकते हैं कि ठीक ठाक परफॉर्मेंस आ जाता है। रहमत शाह पचास रन लास्ट में बना के पैंसठ और तिरसठ, ये अच्छा खिलाड़ी है, बेहतरीन करते हैं, और लास्ट में पचास बना के आए हैं, और इस मैच में अगर फ्लैट पिच रहा फिर से एक अच्छी पारी देखने को मिल सकता है। लेकिन हाँ, आपके स्मॉल लीग में जैसे कि स्पिन ट्रैक की अगर मैं बात करूँ तो वहाँ पर जगह शायद से ना बना पाए, तो आप बाहर कर सकते हैं। अजमतुल्लाह उमरजाई बिल्कुल एक डेफिनेटली काफ़ी बेहतरीन छियासी रन, एक विकेट भी निकाल के दिया लास्ट मैच में, पच्चीस रन तो काफ़ी बढ़िया करके दिए दोनों मैच में, सीरीज अच्छा कर रहा है अजमतुल्लाह उमरजाई। आ, बिल्कुल स्मॉल लीग में जगह बन रहा है, अपना जगह बनाना पड़ रहा है, लेकिन हाँ एक रिस्क भी लिया जा सकता है, मैं पहले बता रहा हूँ, चांसेस है रिस्क लेने का। आप एक काम ये काम कर सकते हैं, बड़े खिलाड़ी ड्रॉप करोगे, पंटर्स घुसाओगे तो आपका ग्रैंड लीग लगेगा, ऐसा मैं आप लोगों का स्तर बोलता हूँ। मोहम्मद नबी कुछ खास तो नहीं कर पाए, तेरह रन जीरो विकेट रहा है, बाकी वहां पर भी कुछ नहीं कर पाए थे, मौका ही नहीं मिला।
ओवर्स करवाते हैं, एक ट्रंप कार्ड डेफिनेटली हो सकते हैं क्योंकि भाई बल्लेबाजी फ्लैट पिच रहा तो थोड़े से रन, और कई बार ऐसा होता है कि भाई आ जाते बॉलिंग करने तो इनको पिटाई करने के चक्कर में एक आध कैच मिल जाता है, ठीक है, तो वो चीज़ आपको देखने को मिलता है। राशिद खान की बात करें, एक बेहतरीन गेंदबाज है, पूरे ओवर्स करवाना, बल्लेबाजी मिला तो, तो वहाँ पर भी बल्लेबाजी कर सकता है, डेफिनेटली लेके चलिए। हशमतुल्लाह शाहिदी की बात करें, देखो भाई मौके नहीं लिए हैं लास्ट मैच में, 16 रन उससे पहले बनाए थे, फिर 69 50 ये रन बनाना जानते हैं, तो आप अपनी टीम में जगह दे सकते हैं। अगर ये प्रमोट होते हैं अपने आप को भाई ऊपर लाते तभी, नहीं तो अगर फिर से नीचे लेके गए तो फिर क्या ही कर सकते हो, वो तो अनप्रिडिक्टेबल होता है। तो ठीक है, बल्लेबाजी के लिए अच्छा करता है, कभी कभी रुक रुक के अच्छा कर जाता है। इसको अभी के लिए नहीं ले पा रहे क्योंकि भाई फॉर्म अच्छा नहीं है, सिंपल सी बात है, बाकी और क्या ही बात करें। गजनफार की बात करें, मेरा जो अनुमान वाला टीम है उसमें तो नहीं ले रहा हूँ, लेकिन हाँ स्मॉल लीग में लेके जाएंगे क्योंकि भाई ऑफ स्पिनर है और टोनी डी डोर्जी के सामने ये शुरुआत में लग जाएंगे। करोटे डेफिनेटली, बाकी सब उसके बाद में राइट हैंड ही ज़्यादातर आते हैं, तो बिल्कुल करोटे भी आपके टीम में डेफिनेटली जगह बनाने चाहिए। फजल हक फारूकी की बात करें, काफ़ी बेहतरीन रहेगा। अगर आप टीम बना रहे हैं कि अफगानिस्तान फिर से एक मैच जीतेगा तो फजल हक फारूकी की रखिए, टॉप ऑर्डर सामने में से ड्रॉप कर दीजिए, आपका काम हो जाएगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं टोनी डी डोर्जी। अगर फजल हक फारूकी के ले रहे हैं तो टोनी डी डोर्जी बाहर कर दीजिए, टेम्बा बाबूमा बाहर कर दीजिए, रीजा हेनरिक्स को भी आप चाहो तो बाहर कर सकते हो या फिर अपने टीम में रख सकते हो, वो आपकी मर्जी है, ठीक है। वो आप क्या करना चाहते हैं वो आपकी मर्जी है। राइट हैंड है, इसके सामने राइट हैंड जैसे ही आ जाएंगे उसके बाद में करोटे शुरुआत में जल्दी आ गया तो अच्छी बात है, नहीं तो फिर इनका भी बढ़िया हो सकता है, ठीक है। आइए अब बात कर लेते हैं हम लोग। हाँ, आपने <clears throat> राशिद खान, करोटे और फजल हक फारूकी रखा तो ये लोगों को मत लेना शुरुआत के, ये जो है मत लेना, क्योंकि भाई आपने फिर अफगानिस्तान विन पे टीम बना रखा है और आप इनको भी ले रहे हो तो काम नहीं बनना। लेकिन हाँ, आप अगर बैटिंग फ्रेंडली जो मैंने अनुमान लगा उसके हिसाब से टीम बना रहे हो तो डेफिनेटली लेके जाओ, ठीक है। आगे बात करते हैं मार्करम बिल्कुल डेफिनेटली अच्छे चॉइस हो सकते हैं क्योंकि तब तक नीचे में बल्लेबाजी एक बॉलिंग भी करवा रहे हैं, ठीक ठाक डिसेंट फॉर्म है। ट्रिस्टन स्टब्स आपके लिए एक ट्रम्प कार्ड हो सकते हैं, मैं बार बार बताता हूँ और अक्सर बताता हूँ, लास्ट के दोनों मैच में ये फ्लॉप गया है। पता नहीं यार ये स्पिन इतना बेहतरीन खेलता था लेकिन क्या हुआ है समझ में नहीं आया यार। अभी भी देखो इकसठ का एवरेज है स्पिन के मामले में यार, ट्रिस्टन स्टब्स बहुत बढ़िया खेलता था, क्या हुआ पता नहीं। और ऑफ स्पिनर भी है, स्पिन भी करना जानता है, और लेकिन बड़ा अचंभा हो गया कि भाई ये क्या हुआ है कि दोनों मैच में ख़राब गया है। लेकिन हाँ ये एक ट्रम्प कार्ड रहता है, ध्यान में रखिएगा, बेहतरीन कर सकता है, कभी भी एक अच्छा पारी दे सकता है, ठीक है। मेरे ख्याल से ज़्यादा प्रेशर में आ रहा है या क्या है पता नहीं भाई, थोड़ा फॉर्म ख़राब हुआ है, लेकिन ये हम पंटर ज़रूर रहता है यार, बेहतरीन खेल सकता है। काइल वेरेनी की बात करें, दो रन कुछ खास नहीं है यार, बाहर ही करो अभी के लिए। हाँ बल्लेबाजी पिच में अगर प्रमोट हो गए तो अलग बात है भाई, फोड़ देंगे फिर। वैन मल्डर लास्ट मैच में कुछ नहीं कर पाए थे, बैटिंग फर्स्ट के केस में डेफिनेटली ट्राई करिए क्योंकि साउथ अफ्रीका अच्छा बैटिंग भी कर सकता है फ्लैट पिच पर, और फिर अंडर प्रेशर मैं उम्मीद कर रहा हूँ जो भी विकेट्स मिलेंगे वो अंडर प्रेशर मिलेंगे, चाहे बिजॉन फॉर्चून को मिले, वियान मल्डर को मिले और पीटर को मिल जाए, क्योंकि ये भी एक स्पिनर है, ठीक है। नांद्रे बर्गर शुरुआती में ओवर्स कर रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ से लुंगी नगेडी, तो दोस्तों अब मैं आप लोगों को बताता हूँ, अगर आप लुंगी नगेडी को ले रहे हैं, नांद्रे बर्गर को ले रहे हैं और यहाँ पर से नबाना नबाना पीटर, बिजॉन फॉर्चून को लेने की कोशिश कर रहे हैं अपनी टीम में, या वियान मल्डर को लेने की कोशिश कर रहे हैं, तो ये अगर चारों के चारों या पांच खिलाड़ी है तो सामने में से यार गुरबाज, रियाज और रहमत शाह को ड्रॉप करो अपनी टीम में से, ये ध्यान में रखना। तो ये कुछ किस्म के टीम है जो मैं आप लोगों को बताता हूँ और कुछ इस तरीके से आप लोगों को टीम बनाना चाहिए, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं हम लोग अभी की कि क्या हो सकता है। ये टेम्बा बावुमा को क्यों रख रखा है। <laughs> चलिए भाई लोग, सो सारा चीज़ तो आप लोगों को समझ में आ गया है। हम्म देखो भाई सिंपल सी बात है, यहीं से समझ में आ रहा है कि लोगों ने सोचना बंद कर दिया कि भाई आज बल्लेबाजी चल सकता है, रियाज रीजा हेनरिक्स चल सकता है, टॉनी डिडोर्जी चल सकता है। लोगों ने सोचना बंद कर दिया है इसका मतलब, तो आप अपना क्रिकेट में कमाल कर सकते हो, ठीक है। फ्लैट पिच हो तो बिल्कुल, फ्लैट पिच ना हो तो फिर मत करना, बार बार कह रहा हूँ, फ्लैट पिच पे नज़र रखना, अगर है तो करना, नहीं तो फिर बिल्कुल भी मेरे अनुमान पे मत जाना, फिर आप लोग इसी किस्म का टीम बनाना, ठीक है। तो कौन कौन अच्छे हैं पिच के हिसाब से अभी के लिए? करोटे बेहतरीन चॉइस है, राशिद खान, गजनफार अच्छा चॉइस है, बिजॉन फॉर्चून बेहतरीन चॉइस है, फजल फारूकी, लुंगी नगीडी, ये दोनों बहुत बेहतरीन चॉइस है, ठीक है। और स्मॉल लीग के लिए तो अच्छे चॉइस है, मार्करम एक बेहतरीन चॉइस रहेंगे, गुरबाज एक अच्छी चॉइस है। अब मोहम्मद नबी आपके लिए एक ट्रम्प कार्ड है, और ठीक है ट्रम्प कार्ड अपने जगह पे रखा हुआ है। बाकी यहाँ पर से बात करें Temba Bavuma, Tony de Zorzi, Reeza Hendricks, इनमें से डेफिनेटली किसी एक को ट्राई करिए, ठीक है। टेम्बा बाबूमा ऑलरेडी दिया हुआ है, लेकिन आप टोनी डिडोर्जी, रीजा हेनरिक्स को डेफिनेटली आप सोचिए, अपनी टीम में थोड़ा सा रोटेशन करिए। बाकी यहाँ से बात करता हूँ, अगर आपको लगता है कि अफगानिस्तान मैच जीत जा रहा है तो वहाँ पर रियाज और हसन रहमत शाह और शाहिदी, ये यार नीचे आया है, प्रमोट हो जाता है, बल्लेबाज ऊपर ऊपर का है, तो आप लोग वहाँ पर भी सोच सकते हो, ठीक है। तो ये आपकी मर्जी है, आप लोग क्या सोचना चाह रहे हो, आप किस तरीके से टीम बनाना चाह रहे हो। बाकी कैप्टनसी की वाइस कैप्टनसी की बात करें, स्मॉल लीग के लिए नो डाउट यार राशिद खान एक ज़बरदस्त चॉइस रहते हैं, ट्रैक से मदद है, इस वजह से आप कैप्टन कर सकते हैं। बाकी मार्करम को एज अ वीसी कर सकते हो, बॉलिंग भी करवा रहे हैं, और बैटिंग ट्रैक रहा तो भाई काफ़ी कमाल कर सकता है आज के मैच में, तो आप एज अ वीसी कर सकते हो मार्करम को आज के मैच के लिए, ठीक है। तो देख लो आप लोग क्या करना चाहते हो। बाकी बिजॉन फॉर्चून एन करोटे, ये भी अच्छे ऑप्शन है, ठीक है, आप ज़रूर जाइए। हाँ, अब आप लोग कहोगे कि भाई आपने गुरबाज को कैसे कैप्टन कर दिया, या रियाद को कैसे, हाँ, रहमत शाह को कैप्टन कर दिया, टॉनी डिडोजी को कैप्टन कैसे किया, रीजा हेंड्रिक्स को कैप्टन कैसे किया, आपने बताया नहीं था। मैंने आपको सिंपल सा बात बताया, मेरा अनुमान फ्लैट पिच पे भी है, अगर फ्लैट पिच रहा तो definitely Tony de Zorzi, Reeza Hendricks, Markram, ये लोग भी कैप्टनसी चॉइस रहेंगे भाई लोग, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। और टेलीग्राम पे जाके देखिए भाई, फाड़ रखा है, आग लगा रखा है, कमाल कर रखा है, तो जाइए इसी तरीके से मैच को समझिए, मैच को समझने का काम करना आपका काम है, ठीक है। बाकी टीम बनाना भी आपका काम है। अगर आप हमारे टीम से खेलना चाहते हैं तो मैं एक टीम प्रोवाइड करता हूँ टेलीग्राम पे, वो उस टीम के साथ आप जा सकते हैं। ग्रैंड लीग खेलेंगे तो ज़्यादा अच्छा है, स्मॉल लीग में थोड़े से रिस्क रहते हैं क्योंकि स्मॉल लीग में मैं अपने हिसाब से करता हूँ और थोड़े से रिस्क टीम बनाता हूँ, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। टाटा बाबा, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। लव यू ऑल, टाटा बाबा, जय हिंद।